यह बक्रा जो है यह पचास किलो वजन पे है और अधन्थ है और इसकी क्वालिटी आपके पास है आप एक बार देख लेजी यह अधन्थ है और यह अभी तक पचास किलो वजन कर चुका है यह बिल्कुल प्योर नसल में सिरोई है अगर आप लेना चाहते है तो केजेन गोटफा में नापूर में आप संपर्क करें और वहां से आप कलेट करें बिल्कुल वैक्षिनेटेड और फूर्टिला जानवर आपको मिलेगा और एक दूसरा जो सिरोई नसल का है यह चार से पांच मंत का बच्चा है ब्रीडर और इसकी लेंद देखिए और इसका लगबग औजन आएगा 35 किलो और यह जो एक बच्चा यह साथ मैने का है अधन इसका भी उजन आएगा 35 से 40 किलो के अंदर और बिल्कुल फूल एक्टिव और क्वालिटी में है इसका चमाक और इसकी कमर आप देख सकते है और इसकी क्वालिटी यह नसल की अगर शिरोई आपके पास है तो आपका फाम जो है ओ खुदबग खुद आगे बढ़ने वाला देहसे वीलकुल खुद अधंत ख्का है विक्तक टक क्वालिटी आप रखने तो फीश्यार इसके कालिटी बच्चे आएंगे और व humans में जलसे जलद करेंगे और जो है बिलकुल क्वालिटी में आपक्रा पास्चा सा ब्रीडिंग के लिए जो ब्रीडिंग के लिए ब़क् सिरोई फिमेल दो बच्चा देनेवाली फिमेल है देर से दो लीटर दूद करती है और इसका हाइट और इसकी कलर बगेरा सब कुछ आपके पास है और एक बक्री है प्रेगनेंट अब इसके निचे बच्चा भी है और इसका आवजन आएगा लगबख 45-50 किलो और ये देखिए एक बकरी है मेरे हाथ में ये लगबक 70 किलो के आसपास है 65 से 70 किलो के अंदर ये होगी और ये लोडेड है तीन मैने की 3 मन प्लास प्रेगनेंट है और ये दो बच्चा देती है और देड़ से दो लिटर दूद करती है बकरी चार दात पे है और ये एक बकरी देखिए ये भी लोडेड है और चार दात पे है बकरी 50 किलो के आसपास और ये एक छोटा बकरा है ये 28 किलो का है अदन्त क्वालिटी देखिए आप एक बकरी है 35 किलो की अदन्त नहीं पठिया है सिरोई में और ये एक देखिए थ्री मंद प्लास लोडेट दो बच्चे देने वाली और पियोर नेसल की शिरोई बकरी 62 केजी प्लास वजन तो ये होता है कॉलिटी सिरोई के अगर इस टाइप का किसी को फीमेल चाहिए तो हमसे संपर्क करें ये सब जो फीमेल है हमारे फार्म पे आने वाली है केजियन गोटपा मिननापूर सेंट जोसेफ हंस्पिटल से बिलकुल करीब करीब और मिननापूर रेलवे इस्टेशन से केवल साथ किलो मीटर एक देखिए ब्रीडर 35 किलो इसका वजन अधन इसकी लेंद और इसकी क्वालिटी देखिए तो वाट्सप कीजिए आपको जो भी पसंद आता इसमें से आप वाट्सप कीजिए